Hello everyone, welcome to my channel Biology BSc Notes. So dear students, today's our topic is BHU BSc Agriculture Entrance Exam. तो आज हम लोग BHU में जो जो एग्रीकल्चर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। तो क्या होता है एग्रीकल्चर में, जैसे कि आपको पहले मेंटल एबिलिटी टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद से आपका केमिस्ट्री रहेगा और आपको बायोलॉजी, जूलॉजी और एग्रीकल्चर साइंस में से कोई आपको एक चूज करना है, ठीक है। तो जो आपको इजी लगे उसको आप कीजिएगा। तो हम यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर साइंस से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे पूरे आपके seventy one, one seventy one question दिए गए हैं जो कि सारे इम्पॉर्टेंट हैं। तो हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। ये जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके जो बीएससी एग्रीकल्चर का पेपर हुआ था 2015 में उसमें पूछा गया था और ये सारे रिपीटेड क्वेश्चन हैं। तो इसी वजह से इन सब क्वेश्चन को जानना आपको बहुत ज़रूरी है। तो पहला क्या है, अकॉर्डिंग टू आईसीएमआर, तो यहाँ पे क्या होता है, जो आईसीएमआर होते हैं उनके उन्हीं के टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, balance diet includes at least gram of vegetables per day. तो हमें जैसे पर डे कितने वेजिटेबल पर डे वाइल्ड करना चाहिए, तो यहाँ पे आपका होगा 300 ग्राम, ठीक है। जो आपके आईसीएमआर होते हैं उन, उनके अकॉर्डिंग हमें 300 ग्राम वेजिटेबल पर डे लेना चाहिए, ठीक। सेकेंड है, filter fruit, filler fruit plant is planted in the planting system of, तो आपका आंसर क्या होगा, क्विनसियंस, ठीक है। Quinquinsequence system or diagonal system is a square method but one or more plant in the centre of square. तो यहाँ पे जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके स्क्वायर प्लांट्स में होते हैं और इनको क्या कहते हैं, डायगोनल टाइप के होते हैं, स्क्वायर मेथड में होते हैं। लेकिन क्या होता है कि इनके से, जो सेंटर होते हैं जब वहाँ जाएंगे तो देखेंगे आपके स्क्वायर में होते हैं। और इसी प्लांट को हम लोग क्या कहते हैं, आ, कहते हैं इनको filler plant. The plant in the centre is called a filler plant. और इनमें बहुत सारे डिफरेंट वेराइटी पाए जाते हैं प्लांट्स के चारों तरफ जो कॉर्नर होते हैं स्क्वायर में, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्विनक्विनेक्स। नेक्स्ट है आपका contour system of planting is used in orchards at. तो आपके जो कॉन्टूर सिस्टम होते हैं वो कैसे यूज किए जाते हैं, तो इसमें से आपका वो प्लेन्स, तो क्या होते हैं, तो यहाँ पे आपके जिग जैग मोशन कंडीशन होता है, ठीक है। हिल एरिए पे जब आप पहाड़ी एरिए पे चले जाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे कि जिग जैग मोशन होता है। तो इसी वजह से यहाँ पे जो प्लांटेड होते हैं वो कैसे हो सकते हैं, आपके अकॉर्डिंग टू प्लेन सिस्टम हो सकते हैं। Now next one is in North India pruning in grapes is done in the month of, जो आपके uh, क्या होते हैं आपके जो प्रूनिंग होते हैं वो क्या होते हैं ग्रेप्स के, वो कैसे कब होते हैं, जनवरी में होते हैं साउथ इंडिया में। और it is done twice in a year, ये दो साल मतलब साल में दो बार होते हैं, जैसे आपके एक हो गया समर और एक हो गया आपका विंटर। नेक्स्ट है which of the following fruit crops propagated by air layering गॉटी। तो ठीक है, तो जो कौन से ऐसे आपके आ, आ, कह सकते हैं कौन से आपके ऐसे फ्रूट हैं जो कि क्या होते हैं एयर लेयरिंग द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। तो यहाँ पे मैं बताऊँ कि जो लेयरिंग और ग्राफ्टिंग होती है वो ज़्यादातर आपके गवावा में होता है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, सी होगा, तो सी पे हम टिक लगाएंगे। Now next one is which of the following is summer season annual flower. कौन से ऐसे फ्लावर हैं जो कि समर सीजन फ्लावर कहलाते हैं, वो भी एनुअल, एक वर्ष ही, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा जीनिया। तो जीनिया, पेटूनिया और साल्विया, ये तीन जो फ्लावर्स होते हैं वो समर सीजन होते हैं और एनुअल फ्लावर्स होते हैं। तो यहाँ पे मैं जो सही है उसी पे टिक लगाई हूँ, तो आपका सही जो है वो है सी, तो इसे हम लोग कहेंगे zinnia. Zinnia is a summer season annual flower. Now next one twenty seven question is vegetables are canned in. तो जो आपके वेजिटेबल्स होते हैं वो कैसे कैंड होते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इसका आंसर होगा ब्रीन। तो क्या होता है जब हम डिजॉल्व करते हैं साल्ट और वाटर, तो इसी को हम लोग ब्रीनिंग एंड ब्रेन सिस्टम कहते हैं। Now next one is sugar, sugar act as preservative in. तो यहाँ पे आपका हो जाएगा केचप। तो क्या होते हैं जो सी शुगर होते हैं वो कैसे प्रिजर्वेटिव होते हैं फ्रूट से, तो इन्हीं के डेवलप से हम लोग क्या करते हैं फ्रूट लेके और इनका प्रोडक्ट बनाते हैं जिसे हम लोग क्या कहते हैं केचप कहते हैं। Now next one is in grafting the lower part of stem containing root is called as. यहाँ पे आपको बताना है कि जो ग्राफ्टिंग करते हैं तो कैसे मतलब रूट सिस्टम से होती हैं। तो हम आपको बता दें कि जो स्टेम का ग्राफ्टिंग होता है वो ग्राफ्टेज कहलाता है। तो यहाँ पे वही पूछा जा रहा है कि जो जो मेथड होते हैं रूट सिस्टम के उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं ग्राफ्टेज कहते हैं। Now next one is which of the following is a commercial propagation method of papaya. कौन सा ऐसा कॉमर्शियल मेथड है पपाया का, तो इसे हम लोग कहते हैं सीड। तो सीड के द्वारा ही हम लोग क्या करते हैं इन्हें नए तरह से ग्रोथ करवाते हैं। तो ठीक है, सबसे ज़्यादा ईजीएस्ट ईजीएस्ट मेथड यही होता है प्रोपागेशन का। पपाया का जो होता है उसके हम बीज को ले लेते हैं और उसे हम लोग क्या करते हैं लगा देते हैं, जिससे न्यू प्लांट का ग्रोथ हो जाता है। Now next one is Pusa Nanha is a variety of, तो ये क्या है, जो नन्हा वेराइटी है वो एक पपाया का वेराइटी है, तो इसे हम लोग कह सकते हैं जो पूसा नन्हा होता है वो किसका वेराइटी है, पपाया का। तो आंसर सी सही है। Which cultivar of mango have a serious problem of spongy tissue, कौन सा ऐसा कल्टीवर मैंगो का है जिससे सीरियस प्रॉब्लम होता है स्पॉन्जी टिश्यू का? तो एक होता है आपको पता होगा अल्फानो, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम काज करता है अल्फांसो, जो कि तीस परसेंट क्रॉप पर ईयर महाराष्ट्र में पाया जाता है और ये डैमेज कर जाता है तीस परसेंट क्रॉप को, ठीक है। तो क्या हो गया इसका आंसर, अल्फांसो। नाउ अब हम लोग पढ़ेंगे कि इसके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ देखिए वन थर्टी थ्री है आपका क्वेश्चन क्या है, which of the following fruit is the richest source of vitamin C. कौन सा ऐसा फ्रूट है, कौन सा ऐसा फ्रूट है जिसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है? तो है आपका आंवला। तो आंवला पे हम लोग टिक लगाएंगे। आंवला का क्या बोटेनिकल नेम है, Emblica officinalis is the one of the richest source of vitamin C which is best in curing of scurvy disease in human. तो ये सबसे बेस्ट डिजीज को क्या करता है, क्यूरिंग करता है। जैसे कि आपको जब कभी-कभी देखेंगे जो ह्यूमन में डिजीज हो जाता है स्कर्वी, तो क्या करते हैं हम लोग उन्हें आंवला देते हैं, ठीक है, इसे हम लोग एम्ब्लिका ऑफिसिनलिस कहते हैं। Now next one is root knot is vegetable is caused by, तो इसका आंसर है nematode. Which of the following vegetable is directly sow in the field, कौन से ऐसे वेजिटेबल है जिसे हम लोग डायरेक्टली फील्ड में उगा सकते हैं? तो वो आपका रेडिश है। Potato tuber is modified form of stem, जो पोटैटो ट्यूबर होते हैं किसका मॉडिफिकेशन है, स्टेम का। The best storage temperature for onion is, तो आपका जीरो डिग्री सेल्सियस होगा। Which of the following is suitable soil pH for tomato cultivation, जब हम लोग टमाटो का कल्टिवेशन करते हैं तो उसके लिए पीएच की मात्रा कितना होना चाहिए, तो फाइव पॉइंट जीरो से लेके फाइव पॉइंट फाइव तक होना चाहिए। Phomopsis blight is caused by, तो जो आपको फॉर्मोसिस ब्लाइट काज्ड होता है वो किसके द्वारा होता है, फॉर्मोसिस जूनिफर ओवरा। तो ये हो गया कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे white whiptail in cauliflower is caused by molybdenum. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप टिक लगा लीजिएगा। वन फोर्टी जो है, वन फोर्टी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। Whiptail is cauliflower in caused by molybdenum. Which of the following is optimum seed radish for mid season sown cauliflower, तो इसका आंसर हो गया three hundred to four hundred. तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपको समझ में आया है? यहाँ पूछा जा रहा है कि जो आपके विपटेल होते हैं वो क्या इफेक्ट करते हैं, तो whiptail effect in cauliflower crop is due to deficiency of molybdenum. और इसमें क्या होता है, इसमें डिजीज काज करता है जिसकी, अम, क्या होता है, एसिडिक पीएच क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए।
Now next one is which of the following is a major disease of onion in India. तो इसका आंसर है purple blots. Japanese white is a variety of radish. जो जापानीज वाइट होती है वो किसका वेराइटी है? रेडिश का। तो रेडिश को हम लोग क्या कह सकते हैं? आपको जापानीज वेटी कह सकते हैं। Now next one is yellow vein mosaic of okra is transmitted by, तो वाइट फ्लाई के द्वारा ओकरा मोजाइक जो होता है वो आपका इधर कॉज करता है। ओकरा बिलोंग टू फैमिली, जो ओकरा होता है वो किस किस फैमिली से बिलोंग करता है? Family Malvaceae. The number of agro climatic zone of India is fifteen. तो ऐसे बहुत सारे यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं, आप एक एक को देख लीजिए और टिक लगा लीजिएगा। अभी तो ज़्यादा टाइम नहीं है, लेकिन आप क्या करें, एक एक क्वेश्चन को देखिए और देखिए कौन सा क्वेश्चन मुझे नहीं आ रहा है, बिना देखे टिक लगाइए, देखिए आपका आंसर सही होता है कि नहीं। तो यहाँ पे वन सेवेंटी वन क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप एक एक क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। मध्य प्रदेश राज्य बिहार भंडार गृह Nigam was establish in nineteen seventy two. Depth of cultivated soils in up to 5 centimeter. Red rot of sugarcane is caused by Colletotrichum. तो कोलेट्रिकम जो होता है उससे क्या होता है? Red rot of sugar cane. जो जब आप गन्ने को देखेंगे तो उसमें देखिएगा लाल लाल के दिखते हैं, तो उसी को हम लोग किसके द्वारा होते हैं? कोल्चिकिरम के द्वारा होते हैं। Which of the following is the most drought tolerant crop? तो आपके हो गए pearl millet. Which of the following crop is used as green manure in India? कौन से ऐसे क्रॉप हैं जिन्हें हम लोग ग्रीन मैन्योर के यूज में लाते हैं? तो आपके होंगे ढैंचा। तो ढैंचा आप लोग गांव में जनरली सुने ही होंगे, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? ग्रीन मैन्योर कहते हैं। The optimum sowing time of cotton in North India is first fortnight of May. Planting of succeeding crop before harvest of standing crop is known as relay cropping. तो ऐसे यहाँ बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। One acre is equivalent to zero point four zero zero four hectare. Plants which complete their life cycle within one year are known as annual. जो प्लांट्स एक साल में अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करते हैं उन्हें हम लोग एनुअल कहते हैं, और जो दो साल में करते हैं बाइनुअल, और जो बहुवर्षीय होते हैं उन्हें हम लोग पेरिनियल कहते हैं। Soil which pH, high pH are generally deficient in zinc and molybdenum या manganese. Which of the following soil has high water holding capacity? तो आपके जो क्ले सॉइल होते हैं उनके पास वाटर को होल्ड करने की कैपेसिटी ज़्यादा होती है। Soil structure refer to arrangement of soil particles. तो ये बहुत सारे यहाँ क्वेश्चन दिए गए हैं, आप एक एक करके देख लीजिएगा। Which of the following is a micro nutrient? तो यहाँ पे माइक्रो न्यूट्रिएंट पूछा गया, ये याद रहे, ठीक है। तो माइक्रो और मैक्रो दो होते हैं। तो जो आपके नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस होते हैं वो आपके मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बट जो आपके मैग्नीज, बोरान और जिंक होते हैं वो आपके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो यहाँ पे आपको माइक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट के बारे में पूछा जा रहा है, तो आप यहाँ जिंक पे टिक लगाएंगे। जब माइक्रो होता तो आपको नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस में किसी को एक को टिक लगाना होता है।
तो ये जनरली क्वेश्चन थे। जो जब माइक्रो रहेगा तो आपको क्या करना है, मैग्नीज बोरान जिंक को ध्यान में रखना, और जब माइक्रो रहेगा तो नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस को। How much sulphur content in a single super phosphate, तो कितने आपके आ, कितने सल्फर की मात्रा होती है सिंगल सुपर फॉस्फेट में, तो ट्वेल्व परसेंट होती है। The resistance power of crop can be increase by the application of potash. C N ratio in human, तो आपके जो सी एन होते हैं वो कितने रेशियो इनका कितना होता है ह्यूमस में, तो आपके कितने होते हैं, थ्री रेशियो वन होते हैं। Which of the following is not an essential nutrient for plant growth, कौन से ऐसे आपके यहाँ पे न्यूट्रिएंट नहीं है जो कि इसेंशियल नहीं, आवश्यकता नहीं है आपके प्लांट ग्रोथ में, तो एल्यूमिनियम का यहाँ कोई रोल नहीं, महत्वपूर्ण रोल नहीं प्ले करता है। Which of the following carries out nitrogen fixation in leguminous crop, तो आपका हो गया rhizobium. Egalol is for seed treatment, तो इसका यूज कहाँ होता है, तो इसका यूज होता है जब आपके फंगाई फंजाई बहुत सारे लग जाते हैं सीड में, तो इसका यूज करते हैं हम लोग। Fluchloralin is used as herbicide, जो आपके फ्लूक्लोरेलिन होते हैं उन्हें हम लोग हर्बिसाइड यूज करते हैं। किलिंग ऑफ हर्ब्स, जितने भी हर्ब्स होते हैं उनको किल कर देता है, जैसे आपके कॉटन हो गए, सोयाबीन हो गए, ग्राउंड नट हो गए, ये सारे हो गए, ठीक है। Which of the following is botanical name of motha, तो मोथा एक घास है, तो इसका नाम बोटेनिकल नाम क्या है, तो इसका बोटेनिकल नेम है Cyperus rotundus. First irrigation to the wheat crop should be given at S C R I stage, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि हम एक एक करके आपको बता दिए, तो आप इसको देख लीजिएगा। Which of the following not a variety of wheat, कौन सा यहाँ पे एक ऐसा वेराइटी जो गेहूं का नहीं है, तो आपका जो आ, क्या बोलते हैं कि यहाँ पे आपको बताना है कौन सा गेहूं का वेराइटी नहीं है, तो जो आपका I R twenty है वो गेहूँ गेहूँ का वेराइटी नहीं कह सकते हैं, ठीक है। Which of the following is ideal temperature for seed germination in wheat, तो आपका हो गया ट्वेंटी डिग्री से लेके twenty five degree Celsius. How much area is required for raise seedlings of rice for one hectare, तो इसका हो गया आपका फाइव हंड्रेड स्क्वायर मीटर। तो ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एग्रीकल्चर में पूछे जाते हैं, हम कह सकते हैं botany के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो ये जनरली क्या होते हैं, जो आपके बी एच यू का पेपर होता है Bsc Agriculture में पूछे जाते हैं। तो आपको क्या करना है, आप तो या तो botany यूज करेंगे botany जूलॉजी में, या तो आप एग्रीकल्चर का दे सकते हैं। तो फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन दोनों में पूछे जाते हैं। तो क्या होता है, botany का पच्चीस और जूलॉजी का पच्चीस, पचास ही हो गए, बट एग्रीकल्चर से आपके पचास नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो आपको सही लगे आप उसको टिक लगाइएगा और फिर आप अच्छे नंबर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। Thank you and have a nice day.